Hello my dear students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं प्रज्ञा गुप्ता आप सबका magnet brains Hindi medium में हार्दिक हार्दिक स्वागत करती हूँ। पाठों की श्रृंखला में हम आ गए हैं पाठ 15 तक, जिसका नाम है कविता का मनभावन सावन, जो कि लिखा है सुमित्रा नंदन पंत जी ने। पाठ के प्रश्नोत्तर, भावार्थ सब कुछ हम बहुत अच्छे से कर चुके हैं, तो mcqs करना यानी बहुविकल्पीय प्रश्न करना अब कोई कठिन बात आपके लिए नहीं रह गई है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का Video, जिसमें पहला प्रश्न है प्रस्तुत पाठ की विधा है। अब इस शब्द से आप लोग हो गए हैं भली भांति परिचित, तो अब आप देंगे इसका सही जवाब। क्या ये पाठ एक कविता है, ये एक पाठ कहानी है, ये पाठ निबंध है या फिर रिपोर्ताज है? किस शैली में ये पाठ लिखा गया है? जी हाँ, चलते हैं सही जवाब की ओर। आपका जवाब है बिल्कुल सही, यह पाठ एक कविता है, ये कविता विधा में लिखा गया है। देखते हैं दूसरा प्रश्न, प्रस्तुत कविता के कवि हैं। यहाँ पर आपको बताना है इस कविता के कवि कौन हैं। यहाँ पर चार महान कवियों के नाम लिखे हुए हैं, आपको पहचानना है इस कविता के कवि। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत जी, मैथिली शरण गुप्त जी या फिर रामधारी सिंह दिनकर। तो सही जवाब है, क्योंकि कविता के आरंभ में ही हमने इनका नाम पढ़ा है। जी हाँ, प्रकृति के सुकुमार कवि सुमित्रा नंदन पंत जी के द्वारा ये कविता लिखी गई है। तो अपने लिए जोरदार तालियां बजा लीजिए और दो नंबर आपके मेरी ओर से हो गए हैं। देखते हैं अगला प्रश्न जो कि है आपकी स्क्रीन पर ये, प्रस्तुत कविता का नाम क्या है? मन के भोले बादल, मन भावन बादल, मनभावन सावन, मनमोहक सावन या फिर उपरोक्त सभी। जी हाँ, जब हमने कविता का नाम पढ़ा और कवि का नाम पढ़ा तो हमने इसे भी बार-बार पढ़ा था, तो थोड़ा सा दिमाग पे डालिए जोर, कविता का नाम। जी हाँ, बिल्कुल सही जवाब, मनभावन सावन। क्यों है मनभावन सावन? क्योंकि ये सावन जो है ये मन को भा लेता है, मन को चुरा लेता है, तो ये सावन जो मन को अच्छा लगता है, इसलिए इस कविता का नाम है मनभावन सावन। बढ़ते हैं अपने अगले विकल्प की ओर, जो कि है कवि सुमित्रा नंदन पंत जी को कौन सा सम्मान प्रदान किया गया था, दिया गया था, प्रदान किया गया था? पद्म भूषण, ज्ञानपीठ, भारत रत्न या फिर का और खा दोनों। तो इस तरीके के जब विकल्प आपके आ, किसी प्रश्न में होते हैं तो थोड़ा सा जोर डालिए कि अगर ये प्लान किया गया है यहाँ पर तो क्या उसका कोई मीनिंग है, तो ज़रूर उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। इसका अर्थ है कि ये और ये दोनों उत्तर सही हैं, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि दोनों सही हैं तो दीजिए सही जवाब। तब तक मैं बताती हूँ आपको इसका सही उत्तर। जी हाँ, का और खा दोनों हैं। सुमित्रा नंदन पंत जी को पद्म भूषण भी दिया गया था और ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी नवाजा गया था। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर, जो कि है पंत जी को कहा जाता है। सुमित्रा नंदन पंत जी हैं। आपने ध्यान दिया होगा जब मैंने ये पाठ शुरू किया था तो मैंने उस विशेषण का प्रयोग भी उनके लिए किया था। प्रकृति के जादूगर कवि, क्या वो प्रकृति के साथ कोई जादू करते हैं? प्रकृति के मनोरम कवि, प्रकृति का बड़ा ही सुंदर वर्णन करते हैं। प्रकृति के सुकुमार कवि, जिन्होंने प्रकृति को एक राजनंदिनी की तरह, बहुत सुकुमारी बालिका की तरह प्रस्तुत किया है और जो वे खुद भी इतनी कम उम्र में इतना विशिष्ट विशाल सुंदर वर्णन जिन्होंने किया है, तो उनको सुकुमार कवि की उपमा दी गई है। या फिर प्रकृति के प्रेमी कवि, यानी प्रकृति से सिर्फ प्रेम करने वाले कवि। तो यहाँ पर आपको बताना है कि पंत जी को क्या कहा जाता है। जवाब हुआ आपका नंबर एक नंबर भी हुआ आपका, तो सही जवाब है प्रकृति के सुकुमार कवि उनको कहा जाता है। ये प्रश्न जो है इस तरीके के, ये आने वाली परीक्षाएं जो होती हैं आपकी, जो आप हायर सेक्शन में जाकर किसी प्रतियोगी परीक्षाओं की जब तैयारी करते हैं तब वहाँ पर आपको कुछ कवियों साहित्यकारों के बारे में पूछा जाता है, तो इस तरीके के प्रश्न आपको वहाँ पर भी काम आएंगे, इसलिए ये सब जानना है बेहद ज़रूरी। पंत जी की रचनाएं हैं पल्लव, गुंजन, युगांत या फिर उपरोक्त सभी। क्या जो हमारे पंत जी हैं ये तीनों रचनाएं उन्होंने ही लिखी हैं? तो जी हाँ, आपका जवाब एक बार फिर है बिल्कुल सही, उपरोक्त सभी। उन्होंने ये तीनों ही रचनाओं की, जो तीनों रचनाएं यहाँ पर दिखी हैं, इनकी रचना की है और ये उनकी बहुत विशिष्ट रचनाओं में से एक है। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। सोन बलाक का अर्थ है। जब हमने कविता पढ़ी थी हमने जाना था इसका अर्थ, तो दिमाग पे डालिए थोड़ा सा जोर। सुनहरे हंस, सुनहरे बगुले, सुनहरे पक्षी या फिर सुनहरे पंख। यहाँ पर सोन बलाक का क्या अर्थ है? तो सोन का अर्थ होता है सुनहरे और बलाक का अर्थ होता है बगुले। आपको जवाब मिल गया होगा, आपने खोज लिया होगा। जी हाँ, सुनहरे बगले है, बगुले है सही जवाब। बगुला आप समझते हो ना, जब आप आन आर सीखते हो नर्सरी के जीवन क्लास में तो आप बा से बगुला पढ़ते हो। जी हाँ, तो वही है ये बगुला और यहाँ पर इसका है सही जवाब खा वाला। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस वृक्ष के पत्ते पंखों के समान हैं? ऐसा कौन सा वृक्ष है इनमें से जिसके पत्ते पंखों के समान बड़े-बड़े दिखाई देते हैं? कविता में इस, इस पंक्ति का प्रयोग भी किया गया था, वहीं से चुराया गया है ये विकल्प आपके लिए। बरगद, पीपल, ताड़ या फिर आंवला। पेड़ों के बारे में आप जानते हैं, वृक्षों को आपने देखा है, तो अब आपको बताना है यहाँ पर कौन सा ऐसा वृक्ष है जिसके पत्ते पंखों के समान बड़े-बड़े दिखाई देते हैं। जी हाँ, क्योंकि कविता आपने पढ़ी थी इसीलिए आप इसका उत्तर फटाफट दे पाए। ताड़ को यहाँ पर पंखों के समान पक-, पत्तों वाला पेड़ कहा गया है। आपका जवाब है बिल्कुल सही।
देखते हैं अगला प्रश्न। झूम झूम कर सिर कौन हिला रहा है? कविता के दौरान हमने जाना था कि ऐसा कोई एक वृक्ष है जो झूम झूम कर सिर हिला रहा है, मध्यम मध्यम हवाओं से वो हिल डुल रहा है। क्या वो नीम है, क्या वो तुलसी है, क्या वो आंवला है या फिर वो बेर है? तो आपको देना है इसका सही जवाब और आपने दे दिया है इसका सही जवाब। एक नंबर फिर हुआ आपका। इसका जवाब है नीम। नीम ऐसे सिर झुला, धीरे धीरे झूम झूम कर अपना सिर हिला रहा है। अगला प्रश्न है, कविता में किन फूलों के नाम आए हैं? इस पाठ के दौरान हमने कुछ फूलों के नाम पढ़े थे जो आपको बताना है कौन से हैं। हर सिंगार, बेला, गुलाब या फिर का और खा दोनों। तो आपने बताया है, जो उस कमेंट बॉक्स में आपके जो जवाब मुझे मिल रहे हैं वो हैं बिल्कुल सही, का और खा दोनों। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर जो कि है, किसके झूले में सब मिलकर झूलना चाहते हैं? लकड़ी के, बादलों के, इंद्रधनुष के या फिर आसमान के? ठीक है, किसके झूले में सब मिलकर झूलना चाहते हैं? तो कविता में हमने पढ़ा था इंद्रधनुष के झूले में आओ हम सब मिलकर झूलें, यानी यहाँ पर आप इंद्रधनुष के झूले में सब लोग मिलकर झूला झूलना चाहते हैं। तम का अर्थ है अंधकार, उजाला, प्रकाश या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जी हाँ, तम का विलोम शब्द होता है प्रकाश। तो यहाँ पर तम का अर्थ हुआ अंधकार, क्योंकि बाकी जो दो विकल्प हैं वो उजाला के हैं, इसलिए यहाँ पर तम का अर्थ है अंधकार। सुमित्रा नंदन पंत जी का जन्म कहाँ हुआ था? अल्मोड़ा जिले के कौसानी ग्राम में, बिहार जिले के पटना में, मिर्जापुर जिले में या फिर शमशाबाद में। तो जीवन परिचय के दौरान हमने जाना था कि इनका जन्म कहाँ हुआ था। थोड़ा सा दिमाग पे डालिए जोर, उत्तर आ जाएगा याद, और सही उत्तर से कर लीजिए उसे मैच, और आपका जवाब अगर सही है तो दे दीजिए खुद को एक अंक और। तो अल्मोड़ा जिले के कौसानी ग्राम में उनका जन्म हुआ था। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर जो कि है, दल का क्या अर्थ है? दल यानी समूह, पत्ता या फिर दोनों या फिर दोनों में से कोई नहीं। तो जो दल है ये एक अनेकार्थी शब्द है, दल के अनेक अर्थ होते हैं। तो यहाँ पर बताना है आपको उसका सही जवाब। तो आप पहले जवाब जान लीजिए, फिर मैं आपको इसका कारण बताती हूँ। तो जवाब है उपरोक्त दोनों। दल यानी समूह कहा जाता है, सेना का दल कहा जाता है ना, और दल यानी पत्ता, पेड़ों के पत्तों के, वृक्षों के दल हिलडुल कर ये संदेश सुनाते हैं। तो यहाँ पर दल का अर्थ पत्ता भी होता है। तो ये था सही जवाब। वारी का अर्थ है क्या वारी जल को कहते हैं, क्या वारी नीर को कहते हैं, क्या वारी पानी को कहते हैं, या फिर वारी यानी उपरोक्त सभी। तो आपको बताना है सही जवाब और ये है इस पूरे के पूरे विकल्प का सबसे आसान प्रश्न, जिसका सही जवाब तो हम बहुत छोटी क्लासेस से जान लेते हैं। पानी के पर्यायवाची बहुत बचपन से हम पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो जी हाँ, सही जवाब है उपरोक्त सभी। दादुर का अर्थ है मेंढक, गिलहरी, मोर या फिर वानर। तो दादुर यहाँ पर कविता के दौरान हमने पढ़ा था, दादुर टर टर करते हैं। तब आप बताइए इसमें से टर टर कौन करता है? अगर आप ये ध्वनि और उस जीव का नाम पहचान जाएंगे तो ये विकल्प हो जाएगा आपके लिए बेहद आसान। जी हाँ, आपने सही पहचाना है, दादुर का अर्थ होता है टर टर करने वाला मेंढक, जो कि वर्षा के मौसम के दौरान यहाँ वहाँ उदकता उचकता कूदता फुदकता हुआ आपको दिख ही जाएगा। बढ़ते हैं अगले विकल्प की ओर। <clears throat> मेघ घुमड़ घुमड़ कर आसमान में क्या भर देते हैं? भाई जब मेघ घुमड़ते हैं, आवाज़ें करते हैं, गरजते हैं, बहुत ज़ोर ज़ोर से गर्जना करते हैं, जिसको सुनकर आप ये समझ जाते हैं कि हाँ भाई अब गर्जना शुरू हो गई, अब बरसना शुरू होना है इनको, तो वो क्या भर देते हैं? गर्जन भर देते हैं, यानी ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें आती हैं, बिजली भर देते हैं, उजाला भर देते हैं, या फिर पानी भर देते हैं। तो मेघ तो जब गरजेंगे तो वो आसमान में गर्जन ही भर देंगे। तो यहाँ पर सही जवाब है गर्जन। तो इस प्रकार हमने प्रश्न पूरे कर लिए हैं, सत्रह प्रश्न आ गए हैं हम अठारहवें प्रश्न पर। ताली कौन बजा रहा है? तो इस समय तो ताली बजा रही हूँ मैं, और बजा रही हूँ क्योंकि आप बहुत अच्छा खेल रहे हैं। ये जो हमारा केबीसी है इसमें आप बहुत अच्छा प्रस्तुतिकरण दे रहे हैं, क्योंकि सारे जवाब आप लोगों के सही आ रहे हैं। चलिए इस प्रश्न का उत्तर और दीजिए और 20 में से 20 अंक हासिल कर लीजिए। तो ताली कौन बजा रहा है? पीपल के पत्ते बजा रहे हैं, नीम के पत्ते, आम के पत्ते या फिर हर सिंगार के पत्ते। पत्ते यहाँ ताली बजाने से अर्थ है जब हवा चलती है तो पत्ते आपस में खड़खड़ाते हैं ना, उनकी आवाज़ें आती हैं, तो वो पत्तों की जो आवाज़ आती है उनको यहाँ ताली बजाने का नाम दिया गया है। तो कौन से पत्ते ताली बजा रहे हैं? दे दीजिए सही जवाब और खुद के लिए बजा लीजिए एक बार ताली। मैं बताती हूँ आपको उत्तर। जी हाँ, पीपल के पत्ते यहाँ पर जोर जोर से ताली बजा रहे हैं, यानी हवा चलने पर वे खड़खड़ा रहे हैं, आवाज़ कर रहे हैं। आ गए हैं हम अगले अपने अंतिम पड़ाव की ओर। प्रस्तुत कविता में कवि ने सावन का क्या मनोरम चित्र खींचा है, वातावरण बताया है, विशेषता बताई है या फिर उपरोक्त सभी। तो देखिए कहीं ना कहीं घूम फिर के सारी चीजें बताई हैं, लेकिन विशेषकर उन्होंने जो बताया है वो है प्रकृति का मनोरम चित्र खींचा है। आपको एक जिस कमरे में, जिस टेबल बेंच पर, टेबल पर, चेयर पर आप बैठे हैं, वहां बैठे बैठे जो भी मौसम इस समय चल रहा है उस मौसम में इस वर्षा ऋतु का एहसास करा देना, बंद कमरे में हमें पानी की बूंदों से भिगो देना, मेंढक का एहसास करा देना, पेड़ों की ताली सुनवा देना, इंद्रधनुष के झूले में झूला झुलवा देना, क्या ये आसान बातें हैं? बिल्कुल नहीं। ऐसा प्रकृति के सुकुमार कवि सिर्फ सुमित्रा नंदन पंत जी ही कर सकते हैं। तो उन्होंने हमें यही, आपको और मुझे इसी स्थान पर बैठे बैठे इतने सुंदर चित्र का, इतने बढ़िया माहौल का, इतने अच्छे मौसम का एहसास करा दिया। तो जाहिर सी बात है, सही जवाब है मनोरम चित्र खींचा है। आ गए हैं हम अपने अंतिम पड़ाव पर, जो कि है प्रश्न 20। कविता में कवि ने क्या कामना की है, क्या विश मांगी है? इसमें स्पष्ट रूप से पंक्तियां दी हैं कि ऐसा होना चाहिए। तो बताइए, क्या जीवन में सावन का उल्लास भरने की कामना की है, जीवन में सुख सुविधाएं लाने की कामना की है, जीवन में मधुरता लाने की कामना की है, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं? जी हाँ, जवाब फिर आपने बिल्कुल सही पहचाना है, जीवन में सावन का उल्लास भरने की कामना की है। तो इस प्रकार आज हमने यहाँ पर खत्म किए हैं विकल्प। 20 में से 20 अंक जिनके आ गए हैं उनके लिए जोरदार तालियां। 15 से 20, 18, 19 तक अगर नंबर हैं तो भी आप अच्छा कर रहे हैं, लेकिन दोहराने की ज़रूरत है। और अगर इससे कम अंक आ रहे हैं तो वीडियो को बार-बार देखने की ज़रूरत है, पाठ को दोबारा देख समझने की ज़रूरत है। वैसे मैं जानती हूँ ऐसा होगा नहीं, क्योंकि मैंने जितने अच्छे से आपको पाठ समझाया है उतने ही अच्छे से आपने इस पाठ को समझा भी है। तो करते रहिए अभ्यास। अगले वीडियो में हम मिलेंगे एक नए पाठ के साथ, एक नई कहानी, एक नई शुरुआत के साथ। Magnet brains हमेशा से अपने बच्चों को जो ये वीडियोस देख रहे हैं उनको सफलता के नए आयाम छूते देखना चाहता है। इसलिए Magnet brains हर कक्षा का हर विषय का वीडियो आपको इस प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध कराता है, और वो भी बिल्कुल निःशुल्क। Magnet brains आपके लिए लेकर आया है CBSE English medium, Hindi medium, NTSE, CUET, Olympiads, spoken English, UP board और bihar board. इतना सारा कुछ आपको उपलब्ध है आपके इसी चैनल पर। बुक्स और ई बुक्स के कलेक्शन के लिए भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है एक लिंक, उस लिंक पे कीजिए क्लिक, एक गूगल फॉर्म ओपन होगा, फटाफट से उसको भर दीजिए, उतने ही फटाफट से उसको सबमिट कर दीजिए। जितनी जल्दी वो हमारे पास आएगा उतनी ही जल्दी हम आपको वो सारी जानकारी भेज देंगे। ठीक है, हमसे जुड़े रहने के लिए आप संपर्क कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर। लाइक, कमेंट और शेयर करना तो आप बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। तो कमेंट आप जो मुझे करने वाले हैं वो होना चाहिए आज आपके नंबर का कि मैम मैंने इतने अंक हासिल किए हैं। स्वयं पे कीजिए गर्व, क्योंकि आप हैं एक बहुत ही बुद्धिमान बालक, ठीक है। तो अपनी बुद्धिमत्ता का परिचय दीजिए, 20 में से 20 अंक हासिल कीजिए, अपने लिए बजाइए जोरदार तालियां। मिलेंगे हम अपने अगले Video में एक नए पाठ के साथ, तब तक कीजिए मेरा इंतज़ार और खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, मुस्कुराते रहिए। मुस्कुराओ कि ये जहान तुम्हारा है। Bye bye.